हेलो दोस्तों, HINDI MIRROR पर फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो का वहीं से हम कंटेंट आपका शुरू कर रहे हैं। यूजीसी नेट के हिंदी की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं स्टूडेंट, तो उनके लिए हम कल 25 क्वेश्चंस लेकर आए थे और जो आज के आपके क्वेश्चंस हैं वह आपके क्वेश्चंस हैं 25, यानी कि जो 50 का हमने आपको टारगेट दिया था वह आज कंप्लीट हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आपके क्वेश्चंस। यूनिट आपको पता ही है कि आपकी यूनिट सिक्स चल रही है और यूनिट सिक्स आपकी उपन्यास से संबंधित है और यहाँ जितने भी आपको क्वेश्चंस मिलेंगे बहुत ही अच्छे मिलेंगे, जो आपको लगता है कि एग्ज़ाम में आ सकते हैं वही क्वेश्चंस यहाँ पर लिए जा रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं आपका प्रश्न नेक्स्ट। यहाँ तक आप कर चुके थे, एक बार और इसको देख लेते हैं। फागुन के दिन चार उपन्यास के लेखक हैं ऋषभ चरण जैन, बेचैन शर्मा उग्र, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, चतुरसेन शास्त्री। तो प्रश्न का आंसर सोच लीजिए। थर्टी वन का अगर आप सोच रहे हैं बी बेचैन शर्मा उग्र तो बिल्कुल सही है। चलिए आगे का प्रश्न देखते हैं। विराट की पद्मिनी वृंदावन लाल वर्मा का किस प्रकार का उपन्यास है? तो सामाजिक है, ऐतिहासिक है, जासूसी है या फिर इनमें से कोई नहीं है। तो विराट की पद्मिनी जो लिखा वृंदावन के द्वारा जो लिखा गया है उपन्यास, तो ये नाम से ही पता चल रहा है कि किस तरह का ये उपन्यास हो सकता है। तो ये उपन्यास है आपका ऐतिहासिक। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं हम। निम्नलिखित में से किसने अपने उपन्यासों में भावुकता एवं काव्यात्मकता का समावेश किया है? तो इसे पूछा गया है कि किसके उपन्यासों में भावुकता भी है और काव्यात्मकता भी है। वृंदावन लाल वर्मा के, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के उपन्यासों में, अज्ञेय के उपन्यासों में, पांडे बेचैन शर्मा उग्र के उपन्यासों में। तो जल्दी से सोचिए इसका आंसर थर्टी थ्री का कि किसके उपन्यासों में भावुकता और काव्यात्मकता है। तो थर्टी थ्री का अगर आपने सोचा है बी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला तो बिल्कुल सही है। इनके उपन्यासों में हम भावुकता और काव्यात्मकता देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेमचंद युगीन उपन्यासों की विशेषता क्या है? विविधता एवं शिल्पगत नवीनता, ऐतिहासिकता एवं नवीनता, आंचलिकता एवं नवीनता या फिर ये सभी। तो जो प्रेमचंद युगीन यानी कि जो प्रेमचंद के समय के उपन्यास लिखे गए उनकी विशेषता यहाँ पर हमें बतानी है। तो थर्टी फोर का अगर आपने सोचा है ए तो बिल्कुल सही है। उनके उपन्यासों में विविधता यानी कि कई तरह के लिखे गए और शिल्पगत नवीनता थी। प्रेमचंद युगीन के यानी कि प्रेमचंद जी के समय जो उपन्यास लिखे गए उनमें विविधता थी और शिल्पगत नवीनता थी। चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, इनमें से हिंदी के किस उपन्यासकार ने घटना के स्थान पर चरित्र को उभारने का प्रयास किया है?
तो उन्होंने घटना ना लेकर उन्होंने चरित्रों को उभारा है। गोपाल राम गहमरी, देवकी नंदन खत्री, बालकृष्ण भट्ट या फिर प्रेमचंद। तो सोच लीजिए थर्टी फाइव का आंसर क्या लगा रहे हैं। अगर थर्टी फाइव का लगा रहे हैं डी प्रेमचंद तो बिल्कुल सही है। इनके उपन्यासों में घटना का वर्णन ना होकर चरित्र को उभारा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोदान में चित्रित किया गया है। तो आपके सिलेबस में भी है और सबने पढ़ भी लिया है और गोदान के सभी पात्र, सभी कहानी आपको पता भी होगी। तो हमें बताना है कि यहाँ पर चित्रित क्या किया गया है, शहरी जीवन, वहाँ की संस्कृति को, ग्रामीण जीवन और उसकी संस्कृति को, शहरी व ग्रामीण दोनों की संस्कृति को, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये तो एलिमिनेट हो जाएगा, आपको बता रखा है मैंने। थर्टी सिक्स का अगर आप बी लगा रहे हैं ग्रामीण जीवन और उसकी संस्कृति को तो बिल्कुल सही है और ये बहुत इजी प्रश्न है आपके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। गोदान उपन्यास के केंद्र में है कौन है गोदान उपन्यास के केंद्र में? तो गोदान उपन्यास के केंद्र में किसान की समस्या है, गाय की लालसा है, अपमान की समस्या है या फिर इनमें से कोई नहीं, तो ये तो एलिमिनेट हो जाएगा। थर्टी सेवन का अगर आप लगा रहे हैं बी गाय की समस्या तो बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए यूजीसी का ये हिंदी सेकंड पेपर आपका। चलिए देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन। मजदूरी करना कोई पाप तो नहीं, किसान बिगड़ जाए तो मजदूर हो जाता है और मजदूर यदि बन जाए तो किसान हो जाता है। यह कथन किस उपन्यास से संबंधित है? एक ज़मीन अपनी, अपार्थ, गोदान, बाबा बटेश्वरनाथ। तो देख लीजिए इसका आंसर आप क्या लगाने जा रहे हैं, किसने कहा यह? तो थर्टी एट का आपके जो सिलेबस में गोदान है वहीं से ये कथन लिया गया है, ठीक है, ये कथन वहीं से लिया गया है। लेकिन मजदूरी करना कोई पाप तो नहीं, किसान बिगड़ जाए तो मजदूर हो जाता है और मजदूर यदि बन जाए तो किसान हो जाता है। ये तो आपको पता चल गया है कि ये गोदान से संबंधित है, लेकिन ये कथन कहा किसने और ये एग्जाम में ज़रूर बनता है, इसको ज़रूर पढ़िए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्या खाकर मोटे हुए हो? मोटे तो वे होते हैं जिन्हें न ऋण की सोच हो, न मर्जात की चिंता हो। सौ को दुबला करके तब कोई एक मोटा होता है। यह मोटा होना तो बेहयाई है, सुख तो तब है जब सब मोटे हों। यह कथन किस उपन्यास से उद्धृत है, यानी कि किस उपन्यास से है या किस उपन्यास का यह कथन है? तो बताइए जल्दी से। आपका बंटी, बलचनमा, मैला आंचल, गोदान, ये चारों उपन्यास आपके सामने हैं। चारों में से जल्दी से सोच लीजिए आंसर आप क्या सोच रहे हैं। थर्टी नाइन का अगर आपने आंसर सोचा है डी तो बिल्कुल सही है। जो कथन ऊपर गोदान का था वही कथन भी यहीं पर है। और आपको एक चीज़ बता दें, ये दोनों ही कथन इससे हैं और आपको लेकिन इन दोनों कथनों को कहा किसने है ये जानकारी आपको होनी चाहिए। और ये तो पता चल गया है कि ये कथन कहाँ से है, ठीक है। दोनों ही तरह से आपके क्वेश्चंस बनते हैं, किसने कहा और कहाँ से है।
गाँव क्या था? पूर्वा या दस बारह घरों का, जिसमें आधे खपरैल के थे, आधे फूस के। प्रस्तुत पंक्तियाँ किस उपन्यास से ली गई हैं? देख लीजिए, आधे अधूरे, गोदान, चंद्रगुप्त, शेखर एक जीवनी। तो बहुत इजी है इसका आंसर। बिल्कुल अभी अभी आपको मैंने बताया था कि इस उपन्यास में ग्रामीण संस्कृति का जीवन के बारे में बताया गया है, या ग्रामीण संस्कृति का जिक्र किया गया है। तो यहाँ पर गांव है तो ग्रामीण में ही आता है ना ये, तो गोदान में इसका जो है जिक्र है और इसका चित्रण है ग्रामीण संस्कृति का, तो वही का ये पंक्ति ली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैनेन्द्र कुमार ने अपने उपन्यासों में सूक्ष्म रूप से विश्लेषण किया है सामाजिक सुधार का, पात्रों की मानसिक प्रवृत्ति अंतर्द्वंद का, कृषकों की समस्या का, काम पीड़ा व अहम का समर्पण। तो जल्दी से सोच लीजिए जैनेन्द्र कुमार के जो उपन्यास है उसमें सूक्ष्म वर्णन का विश्लेषण कैसे किया गया है। तो फोर्टी वन का अगर आप सोच रहे हैं बी, पात्रों की मानसिक व प्रवृत्ति एवं अंतर्द्वंद का, तो जैनेन्द्र जी जो लिखते हैं वो वैसे तो ये मनोविश्लेषणवादी बोले जाते हैं ना उपन्यासकार, उसमें जैनेन्द्र जी भी आते हैं, अज्ञेय भी आते हैं, आपके इला चंद्र जोशी भी आते हैं जो मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार बोले जाते हैं। तो अब जब मनोविश्लेषणवाद तो मानसिक से संबंधित तो प्रवृत्तियाँ बताएंगे ही ना ये, फिर अंतर्द्वंद भी बताएंगे उसके बारे में, तो ये उसका ही ये विश्लेषण करेंगे, उसका ही सूक्ष्म रूप से विश्लेषण करेंगे। तो वही चीज़ है कि ये इनके द्वारा विश्लेषण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके उपन्यासों को नायिका प्रधान उपन्यास भी कहा जाता है? जैनेन्द्र कुमार, यशपाल, अज्ञेय, इलाचंद्र जोशी। तो आपको बता दें कि नायिका प्रधान भी उपन्यास जो हैं वो जैनेन्द्र कुमार जी के हैं। जैसे सुनंदा है इनका, त्यागपत्र है, त्यागपत्र में भी इन्होंने मृणाल को ही जो है बत बनाया है, तो नायिका प्रधान ही है वह भी, है ना, नाम तो उसका ऐसे है, सुनंदा है इनका। और इस तरह के उपन्यास इनके काफ़ी उपन्यास है जो नायिका प्रधान है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लज्जा संन्यासी पर्दे की रानी उपन्यासों के रचनाकार हैं इलाचंद्र जोशी, जैनेन्द्र कुमार, अज्ञेय या फिर ये सभी। तो आपके लिए फोर्टी थ्री का आपका आंसर बता दें कि इस तरह तो नहीं आएगा कि वैसे तो तीन यहाँ पूछे गए तो हम कंफ्यूज हो सकते हैं कि हो सकता है ये इनका, ये इनका, ये इनका, लेकिन ऐसा नहीं है। ये सारे ही जो फोर्टी थ्री के आपके उपन्यास है वो सभी इलाचंद्र जोशी के हैं। और मैंने अभी आपको बताया भी था कि ये जो है मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार हैं और ये सब इनके लिखे गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी रचना इलाचंद्र जोशी की नहीं है? जिप्सी, सुबह के भूले, जहाज का पंछी, विवर्त। तो बताइए, तीन रचनाएं आपको ऊपर पता चल चुकी हैं और इसमें कौन सी है और इनकी। तो फोर्टी फोर का आपका आंसर जाएगा डी, विवर्त नहीं है इनकी। बाकी जिप्सी, जहाज का पंछी, सुबह के भूले। अब विवर्त किसकी है ये आपको देखना है कि विवर्त किसके द्वारा लिखी गई रचना है।
बताना है आपको कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अगर हम बताएँ आपको तो हमारे हिसाब से तो ये जैनेन्द्र जी की रचना है, ठीक है। आप इसे नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं आपके। निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास आत्मकथात्मक शैली में लिखा गया है? लज्जा, जिप्सी, मुक्तिपथ या फिर संन्यासी। अब देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा आत्मकथात्मक शैली में कौन सा उपन्यास है या कौन लिखा गया है। तो 45 का आपका जाएगा डी, संन्यासी जो है आत्मकथात्मक शैली में है और बिल्कुल अभी अभी मैंने बताया कि संन्यासी किसका उपन्यास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी रचना आगे की नहीं है? नदी के द्वीप, शेखर की जीवनी, अपने अपने अपनी अजनबी। अभी आपको बताना है कि ये तीनों रचनाएँ इन्हीं की हैं, लेकिन मुक्तिबोध इनकी नहीं है, है ना। अब मुक्तिबोध किसकी है, आप इसमें बताइए मुक्तिबोध किसकी लिखी गई है। अब भी आपको बता देते हैं कि ये भी जैनेन्द्र के बारे में आपने पढ़ा तो मुक्तिबोध जो है वो जैनेन्द्र जी की ही रचना है और ये 1966 में नोट कर, कर सकते हैं आप, मुक्तिबोध जैनेन्द्र की रचना है और जो है ये 1966 में मिल लिखी गई थी और इसके लिए इनको पुरस्कार भी मिला है। नोट कर लीजिए कौन सा पुरस्कार मिला है इनको, इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला है 1996 में और इनके द्वारा ये लिखी गई है, ठीक है। नाइनटीन नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला इस रचना के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अज्ञेय ने अपने उपन्यासों में किसका चित्रण किया है? सहज भावनाओं का, दमित भावनाओं का, यौन प्रवृत्तियों का, काल्पनिकता का। तो अज्ञेय ने जो अपने उपन्यासों में चित्रण किया है, 47 का अगर आप आंसर सोच रहे हैं सी, यौन प्रवृत्ति का, तो बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्लैशबैक में लिखा गया उपन्यास है अपने अपने अजनबी, शेखर एक जीवनी, नदी के द्वीप, इनमें से कोई नहीं। तो फ्लैशबैक में जो उपन्यास सभी को पता है कि जो उपन्यास है 48 का आपका बी, शेखर एक जीवनी, वो जेल में होता है और वहीं से वो सारी बातें सोचना शुरू करता है। शुरू में तो यही आता है ना सीन, इसका जो दृश्य आता है वह उसके जेल का ही आता है, वहाँ से वो पीछे जाता है और अपनी सारी बातें सोचता है, तो फ्लैशबैक में है। और ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अज्ञेय का व्यक्तिवादी जीवन दर्शन किस उपन्यास में व्यक्त हुआ है? नदी के दीप, अपने अपने अजनबी, शेखर एक जीवनी, इनमें से कोई नहीं। तो अज्ञेय का जो व्यक्तिवादी जीवन दर्शन दिखाया गया है या पता चला है, तो वह पता चला है शेखर एक जीवनी में ही। बहुत से जो साहित्यकार थे उन्होंने कहा भी था कि ये शेखर ने अपने को ही अपने को ही आधार बनाकर लिखा है, लेकिन उस बात का भी उन्होंने खंडन किया था।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस उपन्यास में छठी सातवीं शती में पतनोन्मुख भारत की सभ्यता संस्कृति का चित्रण अत्यंत सूक्ष्म सजीव रूप में हुआ है? बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्र, ए बी दोनों, जय योद्धे। तो सिक्सटी टू का अगर आप आंसर सोच रहे हैं सी, ए बी दोनों तो बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका संबंध राहुल सांकृत्यायन से है? जययोधे, मुर्दे का टीला, नई पौध या फिर ये सभी। तो सिक्सटी थ्री का आपको अगर बताएँ हम, जययोधे इनके द्वारा लिखा गया है और बिल्कुल यूनिक क्वेश्चन है, जरूर नोट डाउन करें। सिंह सेनापति जयोध्या उपन्यास किसके संघर्ष से संबंधित है? अब देखिए यहाँ पर तो पूछा गया किसके द्वारा है ये, लेकिन यहाँ पूछा गया किसकी बात किसको आधार बनाकर लिखा गया है। लिच्छवी गण, योद्धेय गण को, चोल गुण, चोलगण व मुगल राज्य, मुगल गुप्त व मुगल राज्य, इनमें से कोई नहीं, तो इसको तो एलिमिनेट कर दीजिए। अब इन तीनों में देख लीजिए आपका आंसर कौन सा जा रहा है। अगर सिक्सटी फोर में आपका जा रहा है ए तो बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किसका संबंध रांगेय राघव से है? मुर्दों का टीला, अंधेरे के जुगनू, यशोधरा जीत गई। तो सिक्सटी फाइव में सिक्सटी फाइव का अगर आप आंसर सोच रहे हैं डी तो बिल्कुल सही है। ये सभी जो है रांगेय राघव के द्वारा लिखे गए हैं। चलिए आगे देखते हैं प्रश्न आपका क्या बन रहा है। मोहनजोदड़ो के समय में सामाजिक, राजनीतिक व सांस्कृतिक परिस्थितियों का चित्रण किया गया है। यशोधरा जीत गई, जब आएगी काली घटा, महायात्रा गाथा, मुर्दों का टीला। तो मोहनजोदड़ो के समय सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक परिस्थितियों का जो चित्रण हुआ है, सिक्सटी सिक्स अगर आप आंसर सोच रहे हैं डी मुर्दों का टीला तो बिल्कुल सही है। और ये भी मैंने बताया था किसके द्वारा लिखा गया, रांगेय राघव के द्वारा, है ना। निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास बौद्ध युग को आधार बनाकर लिखा गया है? अंधेरे के जुगनू, यशोधरा जीत गई, मुर्दों का टीला, जययोध्या, बौद्ध युग को आधार बनाकर। तो सिक्सटी सेवन का अगर आप आंसर सोच रहे हैं सी मुर्दों का टीला तो बिल्कुल सही है, क्योंकि उस वक्त जो है जब ये मुर्दों का टीला लिखी जा रही थी वहीं का ये। चलिए आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक आंचलिक उपन्यास है? मैला आंचल, पार्टी कॉमरेड, दिव्या, मुझे चाँद चाहिए। तो सभी को पता है सिक्सटी एट का जो आंसर जाएगा वह मैला आंचल जाएगा। वेरी इजी प्रश्न। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से उपन्यास में शीतला के जनजीवन को कथा आधार बनाकर किया गया। बलचनमा, रतिनाथ की चाची, बाबा बटेश्वरनाथ, इनमें से कोई नहीं। तो मिथिला के जीवन को आधार बनाकर लिखा गया है। तो सिक्सटी सेवन का अगर आपने सोचा है बी रतिनाथ की चाची तो बिल्कुल सही है। मिथिला के सोरठ मेले के द्वारा बेमेल विवाह को किस उपन्यास के माध्यम से दिखाया गया है? वरुण के बेटे, बलचनमा, नई पौध या फिर ये सभी। तो सेवेंटी का अगर आपने आंसर सोचा है सी तो बिल्कुल सही है, नई पौध मिथिला के सोरठ मेले के द्वारा, ठीक है, बेमेल विवाह को दिखाया गया है उपन्यास के माध्यम से, किसमें? नई पौध में। अब ये नई पौध किसका लिखा गया है?
बताइए जल्दी से कमेंट बॉक्स में, और शायद मैंने ऊपर अभी आपको ये कराया भी है। तो इस तरह से आपके जो है उपन्यास से संबंधित फिफ्टी क्वेश्चंस आपके कंप्लीट हो चुके हैं। ट्वेंटी फाइव की वीडियो आपको पहले मिल चुकी थी कल, और ट्वेंटी फाइव की अब तो फिफ्टी इस प्रकार से आपके हो चुके हैं। अगर आपने पहले वीडियो नहीं देखी है, यूजीसी नेट के यूनिट सिक्स की ये तैयारी चल रही है तो देख लीजिए। और शाम तक आपको यूनिट सेवन से संबंधित जो है आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। और आपको सभी को पता है कि जो आपके यूनिट सेवन है किससे संबंधित है, पता है ना? कहानी से संबंधित है। तो अब आपके फिफ्टी क्वेश्चंस हम कहानी के लेकर आएँगे शाम को, ठीक है? तो बने रहिए HINDI MIRROR के साथ। और आपको क्या करना है, बस आपको एक छोटा सा काम करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और साथ में कमेंट भी करना है। कमेंट जरूर कीजिए, क्योंकि तभी पता चलेगा कि आपको यूजीसी नेट की जो तैयारी कराई जा रही है HINDI MIRROR की तरफ से वो आपको पसंद आ रही है। और आपके जैसे ही बहुत स्टूडेंट हैं जो हिंदी की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अगर जुड़े नहीं हैं HINDI MIRROR से तो बेल आइकन को हिट कर दीजिए और लाल बटन को दबा दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आपका अब हम एंडिंग और एंड आपका ख़त्म हो चुका है, शुरू क्या ख़त्म हो चुका है। चलिए HINDI MIRROR के साथ बने रहिए और अपना प्यार और साथ ऐसे ही बनाकर रखिए।